दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं निंजा एस्टू के क्रेश के बारे में साथ ही हम जैडेक्स टैनार के क्रेशेश भी देखेंगे और ये बाइक क्रेशेश देखकर आप भी दंग रह जाएंगे तो आईए शुरू करते हैं नमबर सैवन पर हैं जीजी के व्लॉक्स जीजी के व्लॉक्स एक मोटो व्लॉगर हैं इनके पास बहुत सी बाइक्स हैं उनमें से ही एक है जैडेक्स टैनार जैसा कि आप स्क्रीन पर देखी सकते हैं और आपको पता ही होगा इसका आज ओन रोड प्राइस 14 से 15 रुपय है जी जी के व्लॉक्स संडे राइट पर निकलते हैं और इनके साथ बहुत सारे राइडर्स होते हैं और जब इन लोगों की राइट शुरू होती है उसके बाद जी जी के व्लॉक्स गलती से एक डिवाइडर से टकरा जाते हैं जिसमें इनको तो अच्शे था है और इस एक्सिडेंट में भी राइडर तो बच जाता है पर जेडा एक्स टैनर का काफी लॉस हो जाता है नमबर फाइब पर हैं बकन्डि ब्लो ये एक मोटो व्लॉगर हैं और इनके सबसक्काइबस भी काफी अच्छे हैं और ये भी एक संडे रायड पर गए हुए थे जिसमें बहुत से राइडर्स आये हुए थे जिन में से इनके आगे एक टैनार वाले भाई की अचानक से बाइक स्लिप हो जाती है और वो टनल की दिवार से टकरा जाता है लेकिन इन्होंने राइडिंग किट्स पहनी थी इसी वज़े से इनको तो कुछ नहीं होता है लेकिन बाइक का काफी नुकसान हो जाता है जैसा कि आप देखी सकते हैं नंबर फोर पर हैं सकाई लॉड इनको तो आप जानती होंगे ये एक काफी फेमस गेमर थे लेकिन आज ये हमारे बीच नहीं है ये एक दिन राइड पर जाते हैं और इनके पास निंजा 300 थ लेकिन इनका एक्सिडेंट हो जाता है जिसमें इनकी देख हो जाती है दोस्तों जिन्दगी का कुछ पता नहीं है इसलिए बाइक चलाते टाइम प्रोटेक्शन जरूर रखें हेलमेट और राइडिंग केट्स नंबर थ्री पर हैं JS फिल्म्स मोटो व्लॉगिंग के दुन वापी भ souvent के पास बहुत सी सूपर बाइक्स है और ये एक मस्टैंग जीटी भी ओन करते हैं और इनके पास जो सूपर बाइक्स हैं उनमें से ही एक है H2 और इनके भी छोटे-मोटे एक्सिडेंट्स होते रहते हैं पर प्रौपर सेफटी यूस करने की वज़ए से इनको पाल चले जाते हैं लेकिन इनका वहाँ पर एक्सिडेंट हो जाता है जिसमें इनकी दोनों टांगों में फ्रेक्चर आते हैं और इनकी H2 पूरी तरीके से भरबाद हो जाती है लेकिन अब तो ये रिकवर हो चुके हैं और एक नई राइट की प्लैनिंग कर रहे हैं दोस्तो वीडियो में यहां तक आ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में अपने फेवरेट मोटो व्लॉगर का नाम जरूर बताना